अब मध्य प्रदेश के समस्त जिलों में शिक्षकों व छात्रों की ऑनलाइन उपस्थिति mshikshamitra के माध्यम से दर्ज की जाएगी और इस संबंध में आदेश राज्य शिक्षा केंद्र मध्य प्रदेश भोपाल के द्वारा 6 अक्टूबर 2022 को जारी कर दिया गया है, जिसका विषय है हाजिरी ऑनलाइन अटेंडेंस सिस्टम के संबंध में, जिसमें बताया गया कि प्रदेश के समस्त जिलों के जो शिक्षक हैं व छात्र हैं, इनकी ऑनलाइन उपस्थिति mshikshamitra के माध्यम से दर्ज की जाना है। इसके पूर्व में प्रदेश के केवल तीन जिलों को पायलट योजना के अंतर्गत चुना गया था, जिसमें छिंदवाड़ा, बड़वानी और शाजापुर थे। इन तीन जिलों में शिक्षक व छात्रों की ऑनलाइन उपस्थिति दर्ज की जा रही थी mshikshamitra के माध्यम से। लेकिन अब वर्तमान में प्रदेश के समस्त जिलों के लिए आदेश हो चुका है राज्य शिक्षा केंद्र के द्वारा, जिसमें शिक्षक व छात्रों की ऑनलाइन उपस्थिति mshikshamitra के माध्यम से दर्ज की जाना है। आदेश में आप देखेंगे कि इस योजना का उद्देश्य क्या है, इसकी प्रक्रिया क्या है, वो सारी जानकारी इसमें दी गई है। अब mshikshamitra के माध्यम से शिक्षक व छात्र उपस्थिति कैसे दर्ज करना है, इस संबंध में चैनल में वीडियो भी अपलोड किया जा चुका है, जिसे आप ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। साथ ही वीडियो की जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसके अतिरिक्त आदेश में मोबाइल नेटवर्क के संबंध में भी बताया गया है कि सामान्यतः मोबाइल नेटवर्क की उपलब्धता जो दूरस्थ क्षेत्र हैं वहां पर नहीं हो पाती। इस कारण मोबाइल ऐप को इस तरह डिजाइन किया गया है जिससे इसे ऑफलाइन उपयोग किया जा सके। यूजर नेटवर्क एरिया में आने पर डेटा स्वतः अपलोड हो जाएगा, अर्थात ऑफलाइन शिक्षक व छात्र उपस्थिति दर्ज कर लेने के उपरांत जैसे ही हम नेटवर्क एरिया में आएंगे, हमारा जो डेटा है वो स्वतः ही अपलोड हो जाएगा। इसके अतिरिक्त प्रक्रिया कब से शुरू होगी, इस संबंध में भी आदेश में बताया गया है। जैसे आप देख सकते हैं कि समस्त जिले मध्य प्रदेश शाला के प्रधान अध्यापक या संस्था प्रभारी दिनांक 11 अक्टूबर 2022 से प्रतिदिन विद्यालय में पदस्थ शिक्षक एवं छात्रों की शत प्रतिशत उपस्थिति ऐप के माध्यम से जानकारी दर्ज कराना सुनिश्चित करें। तो समस्त जिलों को अपने छात्रों की व शिक्षकों की ऑनलाइन उपस्थिति mshikshamitra के माध्यम से दर्ज करना है। ये थी mshikshamitra के माध्यम से शिक्षकों व छात्रों की ऑनलाइन उपस्थिति दर्ज करने संबंधी एक महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है जानकारी आप समझ पाए होंगे। मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की जानकारी के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।